नमश्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल सुयू सून में आशा करता हूँ कि करोना संक्रमन के जोर में आप सब लोग स्वस्थ होंगे अपने घरों के अंदर सुनिश्चित बैठे होंगे और दूसरों के भी हेल्थ को नजर अंदाज ना करें और साती साथ अपने परिवार हैं, जो आपके दोस्त हैं, मित्र हैं, आपके जो आफिस के कारेकाल में जो आपके साथ लोग जुड़े हैं उन सब की सेहत का आप ख्याल रखें और उसको सुनिश्चित तरीके से सुरक्षित करें दोस्तों, आज का जो एपिसोड है, इसमें एक बड़ा हम एक रोचक विशाप से चर्चा में लाना चाहते हैं, जो की मास्क को लेके है करोना पिछले साल हमारे देश में आया, उसके बाद मार्च में लॉकडाउन हुआ, तीन महीने का, उसके बाद से लोगों ने मास्क पहनना शुरू कर दिया, लेकिन मुझे लगता है, बीच में कुछ ऐसी गड़बर रही, कि लोगों ने या तो मास्क धंग से नहीं पहने या ऐसा समझा कि वो इस अद्रश्य जो प्राणी है, जिसका नाम करोना है, या COVID-19 नो से अकेले ही लड़ सकते हैं, तो इसको चलके थोड़ा से कहीं मुझे लगता है, हम लोगों ने ढिलाई बरती है, और ढिलाई बरतने के साथ-साथ, लोगों ने या तो मास्क नाके नी कानूनी ये अपने चैनल सुईसून के जरीए पहुचाना चाते हैं, तो आइए जरा समझ लेते हैं कि दिल्ली हाइकोट का जज्जमेंट क्या बात करता है, इसकी प्रिष्ट भूमी कुछ इस तरीके की है, कि चार वकील सहाब लोगों के उपर अलग-अलग टाइम पर चल कान से मास्ट लटक रहा था, उसके चलते भी उनका चलान हो गया, तो ये चारो गोकील अलग-अलग याचिका के द्वारा दिल्ली हाइकोट तक आए, और उन्होंने ये बोला कि अगर हम कार में अकेले बैठते हैं, तो जो हम पर चालान कटा है, वो गैर कानूनी है, या व में आता है, एक एपडेमिक एक्ट की बात हुई, डिजास्टर मेनेजमेंट एक्ट की बात हुई, और इंडियन पिनल कोट की बात हुई, इसके लावा बाकी कुछ और विश्यों की चर्चा हुई है जजज्मेंट पर, और जजज्मेंट के अंतरगत ये बात कही जाती है, कि देखिए जो चीज सोचने की वो ये है कि आप कार में अपने आपको के लाना समझे क्यूंकि जब आप कार चलाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि एसी चलाने से पहले हो सकता है आप होती थे नीचे करें और कि वो कोई आदमी है और उसको अगर करोना है या स्कूल जा रहे हूं और वहां पहुंच जाते हैं और अगर वहां अपने अतिहात नहीं बढ़ती या आपने किसी सर्फिस को छू लिया क्योंकि यह जो करोना है सिरफ एर बॉन नहीं है सर्फिस तो सर्फिस से भी फैलता है तो इसके चलते जब आपनी गाड़ी में वाप करता है और यह मैं समझता हूं कि हाई कोर्ट ने इसमें जो यह उधारन दिये कि क्यों एक सिंगल व्यक्ति को या महिला को अगर आप ट्रैवल कर रहे हों कार में अकेली भी ट्रैवल कर रहे हों तो जहां तक हो सके सावधानी बढ़ते हैं क्योंकि आप सरफ अपनी जान प के साथ ट्रैवल करते हैं सबकी सुरक्षा की जिम्मेदारी आप पर भी है और जो आपके साथ लोग जुड़े हैं उन पर भी है तो अब इस चीज़ को एक कानूनी आप कह सकते हैं प्रिसिडेंट मिल गया है एक कानूनी तागत मिल गई है और दिल्ली हाई कोट के जज्ज से गती पकड़ रही है हमारे देश में मैं समझता हूं कि बहुत एक सम्वेधिन शील विशेपे जज्जमेंट लाया गया है और हमको इसको एक इगो इशू नहीं बनाना चाहिए और जहां तक हो सके अपने को भी स्वस्त रखें सेफ रखें और जो आपके साथ लोग जु से यू सूम